ट्रेवल्स बस में सवारी बिठाने को लेकर चल रही गैंगवार में एसटी स्टैंड पर फल विक्रेता की हत्या कर दी गई। शुक्रवार की शाम हुई इस वारदात से एसटी स्टैंड पर तनाव निर्माण हो गया है।
दरअसल शुक्रवार की शाम चंदन नगर निवासी 50 वर्षीय योगेश पुरुषोत्तम उमरे की हत्या कर दी, जिससे स्थानीय क्षेत्र में हड़कंप मच गया। सूत्रों के अनुसार पुराना आपराधिक रिकॉर्ड होने से योगेश का एसटी स्टैंड पर दबदबा था। वह निजी ट्रैवल बस में सवारी बिठाता था, जिसमें उसे कमीशन भी मिलता था, जिसके चलते उससे जुड़े ट्रेवल्स को आसानी से सवारी मिल जाती थी। इस वजह से उसकी प्रतिद्वंदी ट्रेवल्स संचालक तथा अपराधियों से रंजिश चल रही थी। गुरुवार को उसका पार्किंग को लेकर एसटी स्टैंड पर विवाद हुआ। इस प्रकरण में गणेशपेठ पुलिस ने हफ्ता वसूली का मामला भी दर्ज किया। शुक्रवार की शाम छह बजकर पंद्रह मिनट पर योगेश एसटी स्टैंड पर सवारी का प्रबंध कर रहा था। उसी वक्त चेतन बगमारे और चेतन पाटिल नामक अपराधी अपने तीन चार साथियों के साथ वहां आए। उन्होंने योगेश पर धारदार हथियार से हमला कर दिया, उसे ढेर कर फरार हो गए। उस वक्त घटनास्थल पर काफी चहल पहल थी। वारदात से लोगों में दहशत मच गई। घटना का पता चलने पर गणेशपेठ पुलिस मौके पर पहुंची। उसने योगेश को अस्पताल पहुंचाया, जहां उसे मृत घोषित कर दिया गया। योगेश परिसर के चर्चित मेशराम का साथी था। इस वजह से परिसर में गैंगवार भड़कने के आसार निर्माण हो गए हैं। तो पुलिस फरार आरोपियों की तलाश कर रही है, जिसकी जानकारी दी जोन थ्री के पुलिस उपायुक्त गोरख भामरे ने।
जिस व्यक्ति की हत्या की गई उसका नाम योगेश उमरे है, उनकी उम्र पचास साल है। और गणेश पेठ बस स्टैंड पे वो फ्रूट स्टॉल और ट्रैवल एजेंट्स में कमीशन का काम करते थे। कल शाम को करीबन सात बजे उनकी चाकू से स्टैबिंग करके हत्या कर दी गई थी। इसमें आरोपी जो है वो आइडेंटिफाई हो चुके हैं, उनका नाम चेतन पाटिल और चेतन बगमारे। दोनों का भी सर्च किया जा रहा है और दोनों को अटक करने के बाद हत्या की क्या मोटिव था, क्या रीज़न था, वो पता चलेगा। दोनों के बीच कुछ आपसी विवाद था या कोई पुराना विवाद था, उसके बारे में अधिक स्पष्टीकरण अरेस्ट के बाद ही हो पाएगा। वैसे तो अभी तक कुछ इन्फॉर्मेशन मिली नहीं, क्योंकि दोनों भले ही गणेश पेठ बस स्टैंड एरिया में काम कर रहे हो, लेकिन दोनों अलग अलग धंधे में काम कर रहे थे, तो एग्जैक्टली इसका क्या रीज़न है वो तो आरोपी अटक करने के बाद ही हमें पता चलेगा।
कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ मनीष टेमरे, BCN news nagpur.